इंटरव्यू में हमने देखा था, आपके सीनियर नेता हैं, मंत्री भी रहे हुए हैं, उनसे जवाब देते नहीं बन रहा था कि 370 और 35 ए अगर National Conference पिटिशनर है तो आपके वकील कौन है, वहाँ पे कौन कब कब जब सुनवाई होती है वहाँ पे, आप वो चीज़ें क्यों नहीं बयां कर पाए वो आपके जो सीनियर नेता हैं?
देखिए, National Conference एक पार्टी ही नहीं है, National Conference एक तहरीक है।
राइट एक्ट जो था वो क्या गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी का हक नहीं था? क्यों नहीं आपके समय आपके समय पे क्यों नहीं मिला?
मैं जवाब देता हूं आपको, कहाँ लागू हुआ? लोगों को उठा उठा के मार रहे हैं, कागजों में है, फिजिकली कहाँ है बताइए? कठुआ में लोगों को तंग किया जा रहा है, सांबा में तंग किया जा रहा है, जम्मू में तंग किया जा रहा है, किस जगह फॉरेस्ट तंग नहीं कर रहे?
आपके ही गुज्जर गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी के लोग बोल रहे हैं कि फॉरेस्ट राइट एक्ट मिला है।
कहाँ मिला? मैंने कहा वो एजेंट है, वो बीजेपी के एजेंट है, दे आर पेड agent.
आप देख रहे हैं news sehar India और मैं हूं अरफाज अहमद डैंग। आज की खास मुलाकात में हमारे साथ मौजूद हैं सैयद अली चौधरी साहब, जो कि दोदी गुज्जर्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट तो हैं ही हैं, और आज इनको हमारी तरफ से भी मुबारकबाद है कि National Conference का इनको जो है Central Zone का सेक्रेटरी बनाया गया है। सर, स्वागत है आपका news sehar India में।
बहुत शुक्रिया,
मुबारक हो आपको।
थैंक यू, आपको भी।
सैयद साहब, जिस तरह से हम अभी के मौजूदा हालात जो जम्मू कश्मीर के देख रहे हैं और आज की ही अगर हम बात करें, इतनी सारी जो ट्रांसफ़रें हुई हैं, इनको देख के आपको क्या लग रहा है?
देखिए, एक बात मैं आपसे ज़रूर कहूँगा कि तीन गवर्नर बदल गए, बट जो इनकी ट्रांसफ़र पॉलिसी है पिक एंड चूज़ है,
वो नहीं बदली।
वो नहीं बदली। पिक एंड चूज़ का मतलब ये हुआ कि जो उनके चहेते हैं उनको दो तीन साल में अच्छी अच्छी काम करने का मौका मिलता है, अच्छी जगह मतलब काम करने का मौका मिलता है। कुछ ऑफिसर्स के जिनकी कोई बैक नहीं है या जो उनको अच्छे नहीं लगते, उनको वो दूर दराज एरिया में या ऐस, ऐसी जगह भे-, भेजते हैं जिसके वो, जिनके साथ वो इंसाफ नहीं कर सकते। और ये गवर्नमेंट की बिल्कुल गलत पॉलिसी है। और चाहे एस एस पीज़ समझें, डी सीज़ समझें, आ, मैं कहता हूँ कि जो काम नहीं कर रहे हैं उनको लगाया है।
प्राइम पोस्टिंग ऐसे लोगों को दी गई है जो लोग काम नहीं कर रहे हैं।
देखो, जो लोगों को पसंद नहीं है उनको लगा रहे हैं।
हम्म।
जो ऑफिसर लोगों की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, जो लोगों के साथ कोऑपरेट नहीं करते, उनको डिस्ट्रिक्ट पोस्टिंग दी जा रही है। तो जाहिर सी बात है कि सरकार लोगों को तंग करना चाहती है, लोगों को खुश नहीं देखना चाहती। तो मैं सारे ऑफिसर्स की बात नहीं करता, बट चंद डिस्ट्रिक्ट्स की बात करूं या कुछ जगह ऐसी है, ये गवर्नमेंट की बिल्कुल गलत पॉलिसी है। और, अ, National Conference का being a secretary Central Zone, मैं गवर्नमेंट की इस पॉलिसी को गलत समझता हूं और, अ, बिल्कुल गलत पॉलिसी है।
मतलब आपके हिसाब से क्या ट्रांसफ़र होने नहीं चाहिए?
नहीं, ट्रांसफ़र्स हों बट उसका एक प्रोसीजर होता है।
हम्म।
ट्रांसफ़र्स हों, जो बंदा काबिल है, मैं कहता हूँ चार साल में या तीन साल में कुछ ऑफिसर ऐसे हैं एक डिस्ट्रिक्ट से जाते हैं दूसरे डिस्ट्रिक्ट जाते हैं और उनको काम करने का मौका मिलता है।
हम्म।
बट जो काबिल हैं, जो डिस्ट्रिक्ट को संभाल सकते हैं, जो लोगों की बात सुनते हैं, उनको एडजस्ट नहीं किया जाता, उनको डिस्ट्रिक्ट नहीं दिया जाता। तो इससे लोगों में एक गुस्सा है। किसी भी डिस्ट्रिक्ट की बात करें, जम्मू कश्मीर के अवाम बहुत दुखी हैं, लोगों के काम नहीं हो रहे हैं। और मैं सरकार से ये मांग करूँगा कि इस तरह की pick and choose policy officers के लिए भी अच्छी नहीं है और लोगों के लिए भी अच्छी नहीं, क्योंकि लोगों की बात सुनने वाले ऑफिसर ही नहीं होते। बहुत से डीसीज़ की मैंने आपको पहले मिसाल दी, ऐसे गलत डीसीज़ आ गए कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में जो लोगों को बॉदर ही नहीं करते, सुनने के लिए तैयार ही नहीं है, और उनको सैलरी या तनख्वाह जो मिलती है वो लोगों के लिए मिलती है।
हम्म। बिल्कुल।
तो आप इस सरकार से क्या उम्मीद कर सकते हैं?
जी। तो सही साहब, जिस तरह से अभी जो एक जंग सी छिड़ी हुई है, जिस तरह से पहाड़ी और गुज्जर कम्युनिटी के बीच में जो एक तनातनी सी है, पहाड़ी लोगों का ये मानना है, खासकर जो पीर पंजाल एरिया के लोग हैं, उनका ये मानना है कि उनको पहाड़ी होने के उसके बदले में जो है उनको एसटी स्टेटस दिया जाए। तो वहीं गुज्जर कम्युनिटी जो है उसका अपोजिश अपोज भी कर रही है कि हमारे में से छिन जाएगा, हमारा हक चला जाएगा। इसमें आप एज अ लीडर आपकी क्या राय है?
देखिए, मैं पहाड़ी, गुज्जर, हिंदू, मुसलमान, ये वो भट्ट, कश्मीरी, मैं इन बातों में यकीन नहीं करता, ना मेरी पार्टी National Conference इन बातों में यकीन करती है। मैं कठुआ से बिलोंग करता हूँ।
हम्म।
मेरे इलाके में, मैं आपको सच्ची बात बोलूँगा, दिल की बात बोलूँगा, मेरे इलाके में पिछले जब से मैं जानता हूँ ना ट्राइबल्स को फ़ायदा हुआ है, पहाड़ी तो है ही नहीं वहाँ पे। अब पहाड़ी ये सुनने में आया कि जो पहाड़ी बोलते हैं वो पहाड़ी हैं, उसमें हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, सब लोग हैं। और अगर पहाड़ी को एक कैटेगरी दी जाए तो मुझे लगता है कि साठ परसेंट लोग तो वही भाषा बोलते हैं, चाहे वो डोडा के हों, किश्तवाड़ के हों, अनंतनाग में है, शोपियान में है, आपने डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा की बात कर लें, गांदरबल की बात कर लें, बारामूला की बात कर लें, हर एक डिस्ट्रिक्ट में ये भाषा बोलते हैं।
हम्म।
तो मेरा जहाँ तक मानना है कि आप किसी की ज़ुबान पर किसी को कैटेगरी नहीं दे सकते।
हम्म।
और आपने ये रजौरी पुंछ का दो चार दिन का सीन देखा, ये हमारी एक दोस्त पार्टी है, बीजेपी की साजिश है, लोगों को डिवाइड करना, डिवाइड करके अपना मकसद निकालना।
हम्म।
ना ये गुजरों को फ़ायदा देंगे, ना ये पहाड़ियों को फ़ायदा देंगे। एक तरफ से देवेंद्र राणा साहब ने पैंतीस हज़ार फ्लैट बोले थे गुजर बकरवाल के लिए, पिछले तीन चार साल से सरकार बीजेपी की है, एक फ्लैट भी नहीं आया। मेरे बहुत सारे कठुआ सांबा में गरीब लोग हैं, झोंपड़ी में रहते हैं, उनको ही दो चार फ्लैट मिल जाते, वो भी नहीं मिले। अब ये पहाड़ियों को शेड्यूल ट्राइब दे रहे हैं, तो इलेक्शन कभी भी जब तक इलेक्शन नहीं हुआ तब तक ये देंगे नहीं, अगर देंगे तो ये ड्रामा करेंगे। तो मुझे नहीं लगता ये सब ऐसा करने जा रहे हैं। ये इलेक्शन की एक स्टंट है, मैं इसको स्टंट कहूँगा। यहाँ गुजरों के लिए रोते थे, अब रजौरी पुंछ में गए तो पहाड़ी, मंडी में गए पहाड़ी, पुंछ में गए पहाड़ी।
तो ये इनकी सोच है कि हम किस तरह से 20 क्रॉस कर सकें, 20 सीटें। मैं 50 की बात नहीं कर रहा हूँ, ये बीजेपी की सोच है हम 20 किस तरह पा, पास पार कर सकें। उसके साथ हमारी जो एलाइज हैं, जैसे अपनी पार्टी हो गई, पीपल कॉन्फ्रेंस हो गई, एबीसी और भी कोई नए पैदा हो जाएं दो तीन, जैसे हमारे कुछ गुजरों को तैयार किया है कि वो भी एक दो सीटें निकालेंगे। इनका ये है कि हम कहीं 40 को 10-20 पार्टियां जोड़ के 30-40 तक पहुंच जाएं तो अपना एक हक जमाएं। बीजेपी ने पिछली बार, इससे पिछली बार प्लस फोर्टी फोर बोला था, प्लस फोर्टी फोर, और उन्होंने कहा हम लाएंगे लाएंगे लाएंगे। इनका एक नारा है, ये बाग दिखाते हैं सब, इससे इस पर जाना नहीं चाहिए। तो मैं आपको ये बात ज़रूर कहूँगा कि पहाड़ी ज़ुबान पर नहीं दिया जा सकता। हम ट्राइबल्स हैं तो ट्राइबल के एक अपने कबीले हैं, ट्राइब कहा गया। On that basis we have got category. 91 से या 90 से पहले हमारे पास कैटेगरी नहीं थी। तो एक एजेंट्स जो लोग हैं, मैं एजेंट कहूँगा किसी पार्टी के, उन्होंने एक शोर शराबा शुरू किया हुआ सोशल मीडिया पे, दूसरी जगह पे, बस कुछ लोगों को बांटना है। राजौरी पुंछ पर नज़र है, इसके बाद डोडा और किश्तवाड़ पर नज़र होगी कि यहाँ से चीज़ें जो हैं टूट जाएं। और माशाल्लाह लोग हिंदू मुसलमान सब तैयार हैं बदलाव के लिए। इतनी सीटें आएंगी हमारी पार्टी को, इतनी सीटें हैं जिसकी आप उम्मीद नहीं कर सकते।
बात करें हम National Conference की, अब National Conference के आप सेक्रेटरी बने हैं और जिस तरह से National Conference की बात की जाती है, लोगों में एक भ्रम भी है कि National Conference जो है वो लोगों को धोखा दे रही है 370 और 35 ए के नाम पे। जिस तरह से आ, कल ही के एक इंटरव्यू में हमने देखा था, आपके सीनियर नेता हैं, मंत्री भी रहे हुए हैं, उनसे जवाब देते नहीं बन रहा था कि 370 और 35 ए अगर National Conference पिटिशनर है तो आपके वकील कौन है, वहाँ पे कौन कब कब जब सुनवाई होती है वहाँ पे, आप वो चीज़ें क्यों नहीं बयां कर पाए वो आपके जो सीनियर नेता हैं?
देखिए, National Conference एक पार्टी ही नहीं है, National Conference एक तहरीक है। और National Conference पे उंगली उठाना चंद लोगों का काम है, इसलिए कि एक तहरीक है, लोगों के दिलों में बसती है। जहाँ तक आपने बात की कि 370 और 35 एक ही बात, एक पॉलिटिकल पार्टी लोगों के राइट के लिए फाइट करती है। National Conference शुरू से ही लड़ाई करती आई है अपने लोगों की हक के लिए। 370 और 35 से छीना है हमसे, और उस छीनी हुई चीज़ को वापस लाना ये पार्टी का हक है। पार्टी लोगों की नुमाइंदगी करती है, लोगों के दिलों में जीती है, तभी 370 और 35 के लिए हम लड़ाई लड़ रहे हैं। चाहे वो कोर्ट में लड़ेंगे, चाहे वो असम्बली में लड़ेंगे, चाहे लोगों को जागरूक करके ज़्यादा सीटें लेंगे। ये तो एक तरीका है डेमोक्रेसी का। हम डेमोक्रेसी में ज़्यादा सीटें ला के लोगों को बता सकते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को बता सकते हैं कि हमने इतनी सीटें ली हैं 370 और 35 को वापस लाने के लिए।
ये तो हमारा मेन मुद्दा है। और इसमें आपने सीनियर लीडर की बात की, वो एक बड़े लीडर हैं, बट मैं उनसे वो नहीं करूँगा। इसमें साफ जवाब है कि अगर मेरा मेरा किसी के साथ केस लगा हुआ है तो ज़रूरी नहीं मेरे बच्चों को पता हो, ज़रूरी नहीं घर के हर मेंबर को पता हो कि वकील कौन है।
हम्म।
तो सिंपल सी बात है, हमारी पार्टी की लीडरशिप जो है वो जानती है इस बारे में।
आपको पता है?
मुझे भी पता है, बिल्कुल क्यों पता नहीं है, लेकिन ये बड़े लीडर हैं, उनका फैसला है कि वो सुप्रीम कोर्ट किसको करें, कपिल सिब्बल को करें, दूसरे को करें। कपिल सिब्बल भी हमारे वकील हैं। ये पार्टी का फैसला है।
हम्म।
हम पार्टी के छोटे से कारकुन सेक्रेटरी है तीन डिस्ट्रिक्ट का।
हम्म।
तो आप मेरे से थोड़ी फारूक साहब डिस्कस करेंगे हम किस वकील को करें किसको नहीं करें। मैं घर का हेड हूँ, तो मैं अपने छोटे बच्चे से थोड़ी डिस्कस करूँगा कि हाँ मैं किस वकील को करूँ नहीं करूँ।
लेकिन जिससे सवाल पूछा जा रहा था वो भी कोई छोटे जो वर्कर नहीं थे।
नहीं, बड़े लीडर हैं, देखिए सुनो, वो बड़े लीडर हैं, ज़रूरी नहीं है कि जो मुझे पता है मेरे पापा को पता हो, ऐसा भी ज़रूरी नहीं है ना।
हाँ बड़े लीडर। हम्म। हम्म।
आप ज़रूरी नहीं है कि मलिक साहब एक बड़े लीडर हैं, वो फील्ड में काम करते हैं, उनको नहीं पता होगा। मैंने यही कहा कि National Conference एक मूवमेंट है।
हम्म।
National Conference 370 और 35 ए के लिए लड़ेगी। National Conference पहले भी लोगों के राइट्स के लिए लड़ती रही आई है और लड़ती रहेगी।
ज़रूरत पड़ने पे भाजपा के साथ कोलिशन में भी आएगी।
नहीं, कब आई स्टेट में, कब आई?
ज़रूरत पड़ने पे।
नहीं, क्यों आएगी? बिल्कुल नहीं आएगी। जब आपने पैंतीस, आप सेंटर की बात कर रहे हैं, उमर साहब मिनिस्टर थे, जब आप उसी बात की तरफ इशारा कर रहे हैं, देखो वाजपेयी सियासत में परमानेंट दुश्मनी नहीं होती, आइडियोलॉजी की दुश्मनी होती है, ख्यालात की दुश्मनी होती है। मैंने मैं कई बार बोलता हूँ कि बीजेपी के कई लोग मेरे अच्छे दोस्त हैं, बट उनकी और मेरी आइडियोलॉजी में फ़र्क है। जब उमर साहब उनके साथ मिनिस्टर बने तब अटल बिहारी वाजपेयी थे। अटल बिहारी वाजपेयी के साथ मुफ्ती साहब भी थे और अटल बिहारी वाजपेयी साहब बहुत फराख दिली वाले इंसान थे। उन्होंने जम्मू कश्मीर के लिए एक विजन बनाया था, वो लाहौर बस ले गए थे, उन्होंने साबला कोट से रोड खोला था, उन्होंने पुंछ से ट्रेड खोला था। वो वाजपेयी का विजन विजन था। आज के जो लीडर हैं, ठीक है फारूक साहब ने थोड़े दिन पहले, जो आज के लीडर मोदी साहब हैं, मोदी साहब इनडायरेक्टली एक कम्युनिटी को टारगेट करते हैं। और ये बता रहा हूँ कि इसी वजह से यूपी से इनका और स्टेटों से सफाया हो जाएगा। नफ़रत ज़्यादा देर नहीं चलती, थोड़े टाइम तक चलती है। आपने 370 की बात की, 335 ए की बात की, ये हमारी पार्टी का नारा है कि लोगों से जो छीनी हुआ छीनी हुई अमानत लोगों की है उसको वापस लाना, ये हमारा नारा है इसका।
सही साहब, जिस तरह के जम्मू कश्मीर के हालात बने हुए हैं, आपको लगता है किसी एक पार्टी की हुकूमत बन सकती है?
मैं आपसे इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मैं National Conference का हूँ। हमारी लड़ाई सिर्फ पैंतीस सीटों पे है, सिर्फ सॉरी सिर्फ अठारह सीटों पे है।
हम्म।
जम्मू, सांबा, कठुआ, मैं बता दूं आपको, एक दो एक दो उधमपुर की, बाकी National Conference के हक में ही जाएगी। नब्बे सीटों में से आप बीस सीटें निकाल लें, पीछे कितनी बचती हैं?
हम्म।
सत्तर है ना।
सत्तर सीटें जो हैं उसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस का दबदबा होगा। अब आप बता दीजिए सरकार कितने की बनेगी, वो चाहे महबूबा मुफ्ती की कुछ सीटें हों। मैंने कहा सत्तर सीटों पर हमारा असर होगा, हम जीत में हैं, ये आज आपको बता रहा हूँ। एक पार्टी का सेक्रेटरी तीन डिस्ट्रिक्ट का, मेरा डिस्ट्रिक्ट कठुआ, सांबा और जम्मू में हमारी फाइट है। यहाँ हमने बीजेपी को अठारह में से आठ पे लाना है। मैं पार्टी लीडरशिप से, मैं पार्टी का सेक्रेटरी हूँ, मैं अपने सीनियर से बात भी करूँगा कि किस तरह से पार्टी को यहाँ घेरा, बीजेपी को घेरा जाए। बीजेपी भूल जाए पुंछ रजौरी, बीजेपी भूल जाए चिनाब चिनाब वैली, भूल जाए बीजेपी वहाँ से।
तो लोग जो इतना साथ दे रहे हैं उनका, इतनी बड़ी बड़ी रैलीज हो रही हैं, वो क्या लोग मतलब धोखा दे रहे हैं उन पार्टीज़ को?
इन्होंने धोखा दिया, लोग भी धोखा देंगे। ये मेरे गुजरों की बात करते हैं ना, मैं आज ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ। नगरोटा से देवेंद्र सिंह राणा साहब को मैं पाँच परसेंट से ज़्यादा से गुजरों का वोट नहीं दिलवा सकता, उम्मीद कर सकता हूँ कि इससे ज़्यादा मिलेंगे।
हम्म।
लोग भी बहुत चालाक हैं, लोगों को इन्होंने खाया, लोग इनको खाएंगे।
तो ये जो इतनी सारी स्कीमें जो हैं गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी के लिए लाई गई हैं भाजपा के द्वारा, आपको नहीं लगता कि गुज्जर, और जिस तरह से हम जब भी भाजपा के किसी प्रोग्राम में जाते हैं उतने तो बाकी लोग नहीं दिखते हैं जितने पगड़ियों वाले गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी के लोग दिखते हैं।
आपने कहा बहुत सारी स्कीम्स लाई गई हैं। बीस डिस्ट्रिक्ट है जम्मू में, हर डिस्ट्रिक्ट में एक हॉस्टल है। इसका जिक्र कभी किया आपने? हर एक हॉस्टल है और गर्ल्स हॉस्टल अलग है, क्या ये भाजपा ने दिए? आठवीं पास भर्ती गुजर बकरवाल की, क्या ये भाजपा ने दी है?
नहीं, जो दिए है तो उसकी उसकी बात भी करें ना।
मैं मैं वो कह मैं वही कह रहा हूं ना, ये ये National Conference ने दिया है, ये National Conference ने दिए है आठवीं पास भर्ती गुजरों के लिए, गुजर बकरवाल के लिए बिना परमिट के एक, एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट माल ले जाते थे हम National Conference के टाइम में या पीडीपी की सरकार के टाइम में। आज यहाँ आप दो गाय लेके दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाएं, आपको पुलिस ही मार देगी।
हम्म।
क्या गुजरों पर एहसान कर रहे हैं? जहां तक आपने पैसे की बात की, आज बठिंडी में सात लाख रुपये मरला है। आज से पंद्रह साल पहले बठिंडी में वो एक लाख या पचास हज़ार रुपये मरला थी। अगर आज बारह सौ करोड़ ट्राइबल डिपार्टमेंट में आया है, आज से पंद्रह साल पहले वो पचास लाख काफ़ी था, उतना ही तो पैसा है। हमारा हक, टैक्स मैं देता हूं भाईजान, मैं यहाँ चाय पीऊंगा टैक्स दे के जाऊंगा, हमारा पैसा भी है। ये सरकार एहसान नहीं कर रही है, ये एलोकेशन फिक्स्ड होती है। हर कास्ट को जो बनाए हैं, बोर्ड बनाए हैं, जो ट्राइबल डिपार्टमेंट बनाया है, उसका हक है, वो मिल रहा है।
फॉरेस्ट राइट एक्ट जो था वो क्या गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी का हक नहीं था? क्यों नहीं आपके समय आपके समय पे क्यों नहीं मिला?
मैं जवाब देता हूं आपको, कहाँ लागू हुआ? लोगों को उठा उठा के मार रहे हैं, कागजों में है, फिजिकली कहाँ है बताइए? कठुआ में लोगों को तंग किया जा रहा है, सांबा में तंग किया जा रहा है, जम्मू में तंग किया जा रहा है, किस जगह फॉरेस्ट तंग नहीं कर रहे?
आपके ही गुज्जर गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी के लोग बोल रहे हैं कि फॉरेस्ट राइट एक्ट मिला है।
कहाँ मिला? मैंने कहा वो एजेंट है, वो बीजेपी के एजेंट है। They are paid agents, they are not the leaders of the Gujjar Gujjar Bakarwal. ये याद रखिएगा, दे आर पेड, पैसे देकर एजेंट बनाए हैं। कोई लागू नहीं हुआ फील्ड में कहीं, मुझे बताएं। ये देखिए, सिदरा में जाएं, फॉरेस्ट लैंड है, फॉरेस्ट लैंड पर लोगों को होटल बंद करवा दिए। फॉरेस्ट लैंड पर उनको हक है, वहाँ फार्म भर के मालिक बन सकते हैं, उनके होटल बंद करवा दिए। किसी के पास दो मरले, तीन मरले, आप दूर की बात कहाँ कर रहे हैं? सारे होटल बंद करवा दिए। वो इसीलिए कि एक कम्युनिटी के लोग थे और सारा काम कहाँ दे दिया? जगटी में जाके। जगटी में भी तो फॉरेस्ट लैंड है, वहाँ होटल चल रहे हैं, क्योंकि वहाँ सईद नहीं है, वहाँ दूसरा कोई है। कहाँ दिया यार? दिया क्या मुझे बताएं, बीजेपी ने दिया क्या? ये सब छलावे हैं।
सर साहब, जिस तरह से एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव्स जो चलाई जा रही हैं और आज की अगर हम बात करें सीयूटी गवर्नमेंट में कुछ ज़्यादा ही एक्टिव हो चुके हैं, तो उसके बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, ये सरकार प्रो पीपल नहीं है। मैं ये भी नहीं कह सकता कि ये सिर्फ मुसलमानों या गुजरों के खिलाफ है, दूसरों के हक में, ये किसी के हक में नहीं है। अभी आपने देखे नोटिस कठुआ में, सांबा में, जो गवर्नमेंट लैंड्स है, गवर्नमेंट उनको नोटिस दे रही है, धमकियाँ दे रही है। तो ये कहाँ लोगों के लिए है? जिन लोगों ने तीन तीन सौ साल तक वहाँ खेती बाड़ी की, उसको कह रहे हैं खाली कर दो। कहाँ लोगों के लिए? कहाँ लोग वो कहते हैं हम पचास सीटें लाएंगे, क्या ऐसे लोगों को ये बीजेपी ये वोट देंगे? यहाँ कठुआ, सांबा, जम्मू पे जिस जिस पे ये नाच रहे हैं, जिनकी ज़मीनें निकाल रहे हैं, घराना वेटलैंड से गरीबों को निकाला आरएसपुरा से, क्या ये लोग इनको वोट देंगे? कभी नहीं। वक्त आने दें। लोग डरे हुए हैं, लोग डरे हुए हैं। ये जो ज़मीन बैठा उससे नहीं, लोग इसीलिए जलसों में जाते हैं। ये सच बोल रहा हूँ मैं। लोग अपनी ज़मीनें बचाने के लिए, क्योंकि ये ये सरकार नहीं है, ये गुंडा राज है।
तो क्या एक मैसेज देना चाहेंगे आम जनता के लिए?
जनता को यही मैसेज देना चाहूँगा कि जैसे आप चल रहे हैं चलिएगा। National Conference ने पहले भी लोगों को काम किए, मेरे पास मैंने जहाँ पे सबूत भी रखे। National Conference ने हर कौम, बरादरी और ज़ात मज़हब के लिए काम किए, फिर भी करेगी। मेहरबानी करके आप जलसों में जाइएगा, बट वोट National Conference को करिएगा।
चलिए, शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए।
Thank you.
तो ये थे हमारे साथ Syed Ali Choudhry साहब, प्रेसिडेंट दोदी गुजर एसोसिएशन और सेक्रेटरी भी बनाया गया है इनको National Conference का जम्मू Central zone का।
Central zone.
इसी तरह की मज़ीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहे news sehar India. मैं अरफाज मडांग, कैमरामैन शाहनवाज के साथ।